आज की हमारी रेसिपी है tamatar और angoor ki chutney. बहुत ही बेसिक मसालों के साथ, कम मसालों के साथ तैयार किया हुआ एक सिंपल सी रेसिपी है, पर ये chutney खाने में इतना स्वादिष्ट है कि आपके खाने की स्वाद को दुगना कर देगा। ये रेसिपी खास करके उड़ीसा में और बिहार में बहुत पसंद किया जाता है। रेसिपी जानने के लिए पूरे वीडियो को आप जरूर देखें और अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं chutney बनाना। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है आधा किलो टमाटर। टमाटर एकदम लाल पके हुए होने चाहिए। इसे मैंने अच्छी तरह से धो के साफ कर लिया है और फिर मोटा मोटा काट लिया है। उसी के साथ ही मैंने लिया है 150 ग्राम अंगूर। अंगूर को भी मैंने अच्छी तरह से धो के साफ कर लिया है। chutney बनाने के लिए एक कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख देंगे। जैसे ही कढ़ाई गर्म हो जाए हम इसमें 2 चम्मच तेल डाल देंगे। तेल जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए फिर इसमें हम राई मिला देंगे। राई को अच्छी तरह से स्प्लटर होने देना है। फिर इसमें जीरा मिला देंगे, सौंफ मिला दें, थोड़े से मेथी दाना डाल दें, 2 सूखे हुए लाल मिर्च को बीच में से 2 टुकड़े करके डाल दें, 2 तेज पत्ता को भी बीच में से 2 टुकड़े करके डाल दें। अच्छी तरह से 1-2 बार मिक्स कर लें। फिर इसमें आधा इंच से भी कम अदरक, फिर इसमें कटे हुए टमाटर मिला देंगे। अच्छी तरह से 1-2 बार मिक्स कर लें। हींग मिलाएंगे स्टेज में हम। 1/4 चम्मच से भी कम हींग मिला दें। नमक मिला देंगे स्वाद के अनुसार। हल्दी पाउडर डाल दें। अच्छी तरह से और 1-2 बार इसे मिला लें। मिक्स करने के बाद फ्लेम को मीडियम पे करके ढक्कन लगा के 5 मिनट के लिए इसे पकाएंगे। 5 मिनट बाद ढक्कन खोल दें। टमाटर को थोड़ा सा ऐसे मिक्स कर लें। फिर इसमें अंगूर मिला देंगे। फिर से ऐसे चलाते हुए मिक्स करें। और अभी मैं इसमें 150 ग्राम गुड़ मिला रही हूँ। अगर आप गुड़ नहीं मिलाना चाहते हैं तो आप चीनी भी डाल सकते हैं। गुड़ को अच्छी तरह से मिक्स करें।
जब अच्छे से एक उबाल आ जाए फिर हम गैस स्टोव की फ्लेम को लो पे करके ढक्कन लगा के इसे 10 मिनट के लिए पकाएंगे। 10 मिनट बाद ढक्कन खोलें। आप देख सकते हो अंगूर का कलर अभी पूरी तरह से चेंज हो चुका है और अंगूर थोड़ा सा ऐसे पक चुका है और ये थोड़ा सा फूल गया है। बढ़िया सी chutney हमारी बनके तैयार है। मुझे उम्मीद है कि आज की मेरी ये बनाई हुई रेसिपी आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो नीचे एक लाइक का बटन क्लिक करें, my cooking and more channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक करें। मेरे आने वाले सारे वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। परोसने से पहले chutney को तेजपत्ता निकाल दें, फिर एक बाउल में हम इसे निकाल के सर्व करेंगे। इस बढ़िया सी chutney को अपने घर पे जरूर ट्राई करें। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें।